हेलो एब्रीवन स्वावेट आप सभी कटोफर्स ट्राइम चैनल में इस वेडियो में आज हम डिसकस करने वाले हैं जोग्रफी से इंपोर्टेंट 250 कोशन्स जो एक्जाम में पूछे जाते हैं तो यह कोशन्स जब आप देखेंगे तो आप खुद देखेंगे कि इसी तरह की कोशन्स जो आपको एक्जाम में देखने को मिलते हैं वाइट ओफ दा अर्थ किसे का जाते हैं मैंटल को ठीक है भारत का सरवादिक गरम स्थल कोन सा है जैसल में जो है वो भारत का सरवादिक गरम स्थल है कौन सा महासागर हेरिंग पॉंड के नाम से जाना जाता है तो अट्लांटिक महासागर को किस नाम से जानते हैं हेरिंग पॉंड के नाम से सरदार स्रोवर प्रियोजना किस नदी पर बनाई गई हैं नर्मदा नदी पर विश्व में केले का सबसे जादा उत्पादन करने वाला देश कौन सा है भारत दक्षिन अमेरिका की सबसे बड़ी नदी कौन सी है अमेजन नदी संसार की सबसे महत्वपूरण जहाजी नहर कौन ची है तो वो है स्वेज नहर सबसे घना आबाद सार्क देश कौन सा है बांगलादेश वायूद मापनिक अयंत्र कौन सा होता है बैरोमीटर बर्मूडा त्रीबुज किस महारा सागर मिस्तित है उत्री अटलांटिक महासागर में पाक जल संदी की से जोड़ती है मनार और मंगाल की खाड़ी को सबसे बड़ा महासागर प्रशान्त महासागर भारत मिरेशम का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य कौन सा है करनाटक है शिकार के लिए हार्पुन का प्रियोग कौन सी जन जाती करती है तो कौन सी जन जाती करती है Eskimo विश्र में मक्का की पेटी मिन्स कोर्न बैल्ट किस देश में पाई जाती है USA में वायुमंडल के आर्दत दाम आपनी वाला यंत्र हाईग्रो मीटर प्रशिद अंगुलिया नूमा जील शेत्र कहां परस्तित है सैयुक्त राज्य अमेरिका में संसार का सरवादिक करिये जो आलमुखी कोन सा है कि लायू जो आलमुखी प्रथवी के उपरी प्रत में किस तत्व की मात्रा सरवादिक है उक्सीजन की उत्तर भारत की मैदानी भागो में सीत रूटू में किस कारण से वर्ष्या होती है पश्चमी विक्षबों के कारण जो है उत्तर भारत में जो है सीत रितु में भी वर्षा होती है भारत का दक्षिन तुम द्वीब कौन सा है? ग्रेट निकोबार किमबरले किस के लिए परसिद है? तो किमबरले जो है यह क्या है एक हीरे की खान है तो इसके लिए परसिद है हीरे के खनन के लिए लाल सागर भूमन्दे सागर से किस नहर के द्वारा जुड़ा होता है? तो लाल सागर और भूमन्दे सागर जो है किस नहर से जुड़े है? स्वेज नहर से विश्व की सब से बड़ी खारे पानी की जील कौन सी है? कुन सी है ट्रांस कनाडा गैस पाइपलैन दवीपों की सरवादिक संख्या किस महासागर में देखने को मिलती है प्रशांत महासागर में भारत की सबसे बड़ी कृत्रिम जील कुन सी है गौविद बलब पंत सागर चिलका जील खाँ परस्तित्य भारत में और इसा में ग्रेट निकोबार और सुमात्रा मतलब ग्रेट निकोबार को सुमात्रा से कौन अलग करता है ग्रेट चैनल वाईयो मंडल की किस परत से रेडियो तरंगे प्रिवर्तित होती है तो ये होती है आयन मंडल से पवित्र भूमी के नाम से कौन सा दीश जाना जाता है फिलिस्त रहे विश्यो का चीनी भंडार या चीनी का प्याला की नाम से कौन सा देश जाना जाते है तो चीनी का प्याला या चीनी भंडार कौन सा देश है क्यूबा वाईयो मंडल में सरवाधिक मातरा में उपस्तित गैस कौन सी है नाइटोजन होती है 78% चावल का देश खा जाते है धाईलेंड को भारत की उत्री मैदानों में शीतकाल में वर्षा कैसे होती है वही पश्चिमी विक्षॉब से रिक्टर स्केल क्या मापता है रिक्टर स्केल मापता है भुकम की तिवर्ता को प्रित्वी के कितने प्रतीशत भाग पर जल मंडल का विस्तार है तो 71% भाग पर किस महादवीप में एटलस परवत स्तीत है तो ये है यूरोप महादवीप में विश्व की सबसे बड़ी जील कैस्पीन जील काला सागर किस देश के दक्षिन में स्तीत है रूस के दक्षिन में खनीस देलेम कोईला किन चट्टानों में पा जाता है अवसाधी चट्टानों में विश्व में सबसे उंचा बांध कौन सा है रोग वंसकी तजाकिस्तान में है ये सबसे उंचा बांध अरब सागर की रानी किसे कहते है कोचीन को किस शेत्र में जाड़े की रीतु में वर्षा होती है भूमध्य साग्रिय शेत्र में भारत में कोईले के सब से अधिक भंडार कहां पाए जाते है जारकंडोर पश्चिम बंगाल में सुनामी किस भाशा का शब्ध है जापानी भाशा का बगदाद किस नदी के किनारी स्थित है टिग्रिश नदी के किनारी किस नगर को एंपायर सिटी कहा जाते है न्यू योर्क सिटी को जो है एंपायर सिटी कहते है विश्व में सरभादी कागज त्यार करने वाला देश कनाड़ा किस प्राकर्तिक प्रदेश में इस्तित है तो कनाड़ा कहा है टैगा प्रदेश में कौन सा भ्यारन ने शेर के सनरक्षन के लिए प्रशिद है एशिया इस सिंग सुनाओगा तो वो कौन सा है गिर गुजरात में बाट की सबसे लंबी नदी गंगा नदी और सबसे दिक जन संख्या वाले दस देशों में एशिया में कितने देश है और सबसे दिक जन संख्या की बात करें तो जो टो टैन कंट्री जाओं में मतलब एशिया के कितने देश है छे देश है देश का सरवश्च्रेश्ट प्राकरतिक बंदरगा कुन सा है विशाखा पठनम इंद्रा गांदी नहर या राजस्थान नहर को किस नदी से जल मिलता है सतलुजनादी से विश्व का सबसे उंचा पठार कुन सा है तिबबत का पठार यहां पे विश्व का पूछा है तो तिब्बत का पठार कावीरी नदी के तर्पर कोंचा शेर स्थित है? तिरूचिरा पल्ली विश्व की सबसे लंबी परवत्स्रेनी कौन सी है? एंडीज परवत्स्रेनी विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा गंगा ब्रह्म फुत्र डेल्टा नीली करांती कि से सम्मंदित है? मच्चे उद्योग से किस देश के पास दुनिया का सब से बड़ा यूरेनियम भंडार है? तो यह है कनाडा के पास से प्राइद वीपिय भारत के पठार का निर्मान किस से हुआ है? लावा से विश्व का सरवादिक उँचा सकरिये ज्वाला मुखी कौन सा है? कोटो पैक्सी तो यह हो जाएगा कोटो पैक्सी तो इस दो कोशन्स हमने पढ़े इससे पहले भी हमने पढ़ा था कि विश्व का सरवादिक सकरिये ज्वाला मुखी, सिर्फ इतना पूछा जाए कि सरवादिक सकरिय ज्वाला मुखी कौन सा है तो वो है किलायू, जो कहां पर है हवाई द्वीप में है लेकिन यहां पर पूछा है सरवादिक उंचा, जो उंचा भी है सबसे ज़ादा और सकरिय ज्वाला मुखी भी है ठीक है लेकिन इन्होंने ये निकाया कि सबसे ज्यादा सकरिय ज्वाला मुखी जो है इसने सिर्फ ये पूछा है कि सबसे उचा ज्वाला मुखी कौन सा है तो वो है कोटो पैक्सी ओके तो दोनों में डिफ्रेंस याद रखे कि पूछा क्या गया है question में कोटी का संगमर्मर किस से मिलता है मकराना से सोर्मनल कात्यदिक तिवर ग्रै कौन है शनी ग्रै सोने का रेशा किसे कहते है जूट को भूमध्य रेखा की निकट किस तरह की वन पाय जाती है उशन कटी बंदिय वन शित्रफल की दृष्टी से सबसे छोटा राज्य कौन सा है गोवा है किस नदी को तेल नदी के नाम से जाना जाते है नाईजर नदी को विश्व में चाय का सरवादी कुद पादक देश कौन सा है चीन गोबी मरुस्तल किस देश में स्तित है मंगोलिया में विश्व का सबसे छोटा महादेश कौन सा है उस्ट्रेलिया जाफना प्राइद वीप तथा श्री लंका की मुख्य भूमी को जोड़ने वाला पास कौन सा है एली फेंटा पास जाफना प्राइदविप और श्री लंका की मुख्य भूमी को जो जोडता है एलिफेंटा पास बनस पती एमम जीव जन्तुओं का जिवासम कैसी चट्टानों में पाय जाता है अवसाधी चट्टानों में भाकडा नंगल प्रियोजना किस नदी पर है सतलूज नदी पर भारत किस का सरश्रेष्ट उत्पादक एमम उभोगता है चाई का बात में सब से अधिक वर्षावाला स्थान मासिन राम प्रशिद मत्षिद शेत्र ग्रैंड बैंक कांस्तित है अट्लांटिक महासागर में शेत्रफल की द्रिष्टे से भार कविश में स्थान है सात्मा और एरिया वाय उस्थोरी जन संख्या वाइस देखें तो इंडिया की पोजिशन पर है सेकिंड पर मिसिसिप्पी और मिसोरी क्या है दो नदिया और दो रज्य बादलों की दिशाय अमगती को मापनी वाला अंतर क्या कहलाता है नीफो स्कॉप वाईमंड की सबसे निचली परत शोब मंडल संसार की चत पामीर का पठार कुका जाते हैं गंगा के मैदानों की पुरानी कच्छारी मिटी क्या कहलाती है बांगर काविरी नदी कहां गिरत किस कारण मृत हो रही है अत्यदिक मच्षन के कारण जो है प्रवाल भीती मृत हो रही है सागरिय जल में सुरु आधिक मातरा में पाया जाने वाला लवन कौन सा है सौडियम क्लोराइड उत्री ध्रो पर सरवपरतम पहुचने वाले वेक्ति कौन था रोबर्ट पियरी भा किस नेस्राव पर्थम प्रतिपादित किया कि सुरिय हमारे सोरमंडल का किंदर है और पृत्वी जो है उसकी प्रिकर्मा करती है तो ये सबसे पहले किस ने प्रतिपादित किया था ये प्रतिपादित किया था कौपर निकस ने ठीक है नेक्स्ट है भारत में धिकांस वर्षा किस मांसून से होती है तो दक्षिन पश्यम से कावेरी नदी जल विवाद मुख्यते किंदू राज्यों की बीच में है करनाटा कोड तमिल नाडू की बीच में है कावेरी नदी को लेकर विवाद विश्व का सबसे गहरा गरत कौन सा है मारियाना ट्रेंच कहां पर है ये प्रशांत की खाड़ी में विश्व में सबसे उंचा जवार कहां पर आता है तो सबसे उंचा जवार आता है फंडी की खाड़ी में जमीन पर फैलने वाली सबजियों की व्यपारी कर्शी क्या कहलाती है तो उसे कहते हैं ओलेरी कल्चर दामोदर निदी कहा निकलती है छोटा नालपुल पठार से रेशम की उत्पादन है तो व्यपारी स्तर पर रेशम की कीडों का पाला जाना क्या कहलाता है तो रेशम की कीडों के पाला को क्या कहते है सेरी कल्चर विश्व कस्तरवादिक जूट उत्पादक शित्र कौन सा है गंगा प्रंपुत्र डेल्टाइम मैदान किस देश में पाइपलाइन की लंबाई वहां की रिल मार्भूं की कुल लंबाई से भी अधिक है तो कहां पर है ये USA में संयुप्त राज्य अमेरिका में सवाना घास का मैदान कहां पर है अफ्रीका में रेकिस्तान में बादल अवशेट होकर क्यों नहीं बरस सती का मार्दल्टा की कारण विश्व कसर्व से बड़ा प्राइद वीपिय कुन सा है अरग प्राइद वीपिय है डोल्डरम क्या है जो भूमद्य रेखा क्या आसपास का अल्पदाब का शेत्र है उसे क्या कहते है डोल्डरम कहा जाता है सर्फ आदिक सकलिय जो अलमों की कहां पाहल जाते है प्रशांत महासागर की तटिये भाग में विश्व में नारियल कसर से अधिकुद पाधन कौन देश करता है फिलिपिन्स बाद कसर से उचा जल प्रपात कुन सा है जो उचल प्रपात करनाटक में है विश्व में रेलमार की सर्वाधिक लंबाई किस देश में है संयुत राजे अमेरिका मी ग्रोहों की कुल संख्या स्वर मंडल मी आठ है दिर्क रेडिये तरंगे प्रत्यू की किस तैसे प्रयावर्तित होती है आयन मंडल से हीरा कुंड बांध किस नदी पर बनाया गया है माहा नदी पर किस किसम की मिट्टी में जिपसम का प्रयोग करकि उसे फसल वानी के लिए उप्यूकत बनाया जाता है तो राइट आंसर हो जाएगा अमली है मिट्टी में विश्व की सब से उची जील कौन सी है टिटी काका कंदरी सुष्क भूमिक खेटियन उसणान संसान कहां पर है नई दिली में दक्षिन की गंगा किस नदी को कहते हैं कावेरी नदी को ग्रेट बारियर रेफ कहां पर स्तित है और कहीं कहीं पर इसका जो आंसर है वो गुदावरी भी दिया गया है टिक है, बुक्स में जो है कहीं पर इसका आफसर रेको दावरी पि दिया गया है और कहीं कहीं पर कावेरी पि दिया गया है तो ओप्ष्न में देख लीजिए है जो मेले वही लगा दिजी है ग्रेट बैरे रेफ खांपर स्थीत है आस्ट्रेलिया के एक उत्तर पुर्वी तट पर विश्व की सबसे गहरी जील कौन सी है बैकाल जील सबसे बड़ा सागर कौन सा है दक्षनी चीन सागर वायू मंडल में दानिक मोसम प्रिवर्तन किसके कारण होते हैं सबसे उंचा बताना है तो वो कोटो पैक्सी है सबसे बड़ी पोत वाहक नहर कौन सी है जो जहाजी नहर आमने पहले पढ़ाई कोशिन स्वेज नहर भारत के सबसे पुरानी परवत माला रावली किस जनजाती के लोग डूद को ताजन पीकर उसे खटा करके पीते हैं खिरगित जनजाती के लोग देश का प्रतम जैवारक्षे शेत्र कौन सा है निलीगिरी चाई की खेती के लिए सबसे उप्यूग जलवाईयों कोन सी है मामसूनी जलवाईयों समसे चमकीला ग्रह शुक्रे ग्रह ब्राजील के अर्थ वहस्ता मुख्यते किस के उत्पादन पर निर्भर करती है कॉफी के संसार में निमंतम प्रजनंदर किस की है स्वीडन की कौन सी मिट्टी का पास की खेती के लिए उप्यूगत होती है डेगूर मिट्टी खेबर का दर्रा कहां पर है पाकिस्तान में टुंड्रा मनस्पति का सरवाधी क्विस्तार कहां पाय जते है उत्री अमेरिका में गोल खरांदी का संबन किस्ते है आलू उत्पादन से कौन से जल संयोजी यूरोप को अफ्रीका से अलग करती है यूरोप के अफ्रीका कोन करता है अफ्रीका से जिब्राल्टा बार किस अफ से लंबी नहीं कों सी है इंद्रा गांधी नहीं किसे रूस का मैंचेस्टर का आ जाता है इवानिवो को दिन और रात बराबर होते है दि सर्वाधिक लवनता कहां पाई जाती है चिलका जिल्जवय वारत में उसमें कोई ना बाम किस नदी पुरस्तित है महाराश्टु में पृत्वी की जुडवा बहन किस ग्रया को कहते है शुक्र ग्रया को भाकडा नंगल प्रियोजना सत्लूज नदी पर पश्ची मेस्या का दक्षणी अंडवानमी स्वर्मंडल में सब से बड़ा ग्रया ब्रश्पती ग्रया साबर्वती नदी किस शहर के किनारे पर है एहमताबाद विश्व किस सबसे बड़ी मीठे पानी की जील कौन सी है सुपीरियर जील पृत्वी किस गयलेक्सिय का भाग है मिल्की वेका सु पर्देश की सिमा देश कि सर वाधिक राज्यो को चीता है उत्तरप्रदेश की भारत धरिक करम्धी से जुड़े विज्वानी कौन है डॉक्टर म.स्वामी नाथन, मानस किस नदी की उपनदी है ब्रहंपूत्र नदी की बारते राज्यो में सर वाधिक जंध जाती है संख पर स्थित है तो ये कहां पर है करनाटक में सेतो समुद्रम प्रियोजना किसको जूडती है मननार की खाड़ी और पाक खाड़ी को फ्यूजियामा किस देश का जौला मुखी परवत है जापान का विश्व का सबसे उंचा जलप्रपाद एंजल जलप्राबाद भारत की तीसर सरवाधिक बोली जाने वाली भाषा तेलगू भारत के किस राज्य में जाड़े का मोसम में वर्षा होती है ओडिस्सा में दक्षिन भारत की नदियों में सबसे लंबी नदी कौन सी है गुदावरी नदी गुलावी क्रामती किस से सम्मन्दित है जिंडा उत्वादन से पूर्वी घाट एंपश्च्वें घाट प्रवत श्रीनियों का सम्मिलन स्थल कोन सा है नीलगिरी की पहाड़ियां माराष्टर में सरवाधिक मात्रा में पाये जाने वाली उपलब दुम्देदा का प्रकार क्या है काली मिटी जापान का सर से छोटा द्वीब कोन सा है शि मनदल में दूदभा राष्ट्रय उत्यान के पर है उत्र प्रदेश में विश्व कजब से बढ़ा हो द्योग लो इस्त्वात्त द्योग घना पक्षिय भ्यारण ने किस राज्य में इस्तित है राजस्थान में राष्ट्य वान अनुसर नांत संस्थान का पर है देरा दू विश्यू के सबसे बड़ी मीठे जल की जील सुपीरियर, रिक्ट्रस के अप्रियोग के किसे मापने में किया जाता है भूकम के जटके, पर्ट्वी के सबसे निकट गरहा है शुक्र, दक्षिन भारत के पठारी प्रदीशों को कौन सी नदी दो भागों में विवाजित करती है तो वो है नर्मदा नदी, किस गती के कांड पृत्वी पर दिन रात होती है घुरुणन की कारण, जिंबाबिक हिराज जानी हरारी का प्राची नाम क्या था सैलिस बरी, हिराकुंड किस नदी पर है कृष्णा नदी पर, रितु प्रिवर्तन का सम्मन पृत्वी की किस ग पादन होता है जम्मू कश्मीर में, ग्रीन विच किस देश में है यूके में, विश्व कसर से उंचा ज्वाला मुखे परवत को तो पैक्सी खांस तित है इकवे डॉर में, लूनी नदी किस में गिरती है कचकार रन में, नंदा देवी चोटी किस हिमाल्य का भाग है कुमा सुनी प्रदेश भारत का पिट्स बोग किस शहर को का जाते है जहशे उर्को समुद्री जल्वे कों सल्वादिक उत्वादिक वाला देश कोन सा है चीन मच्श उद्यो की द्रिष्टे से कों सा देश महतुपूर्ण है नॉर्वेग विश्म एकोली का सबसे जाद उपादन कों सा देश करता है चीन करता है बार में प्रत्थम बहुत देश्य प्रियोजना का निर्मान किस नदी पर किया गया था दामोदर नदी पर करक रेखा भारत में कितनी राज्यों से गुजरती है आठ राज्यों से सुनामी का मुख्या कारण के है गुकम बात की सबसे बड़ी जील वूलर जील दस लाग हातियों की बूमी के नाम से कौन सा देश जाना जाता है लाओस पूराव का मैंचेस्टर औस साका विश्म का सरवादिक ज्वाला मुखी शेत्र कौन सा है फिलिपाइन वीब सिश्मो ग्राफ क्या रिकोड करता है गुकम की तिवर्ता विश्व की सबसे लंबी ना दी नील ना दी पिगमी कहा के निवासी थे निवासी है अफ्रीका के दक्षिंद रूपर पहुचने वारा प्रत्वम व्यक्ति एमन सेंग भारत की सुर्व आधिक बड़ी जन जाती सिश्मो गौंड भारत का सबसी लंबा राजमार नेच 7 आइटिंग अब यह चेंज हो चुका है अब जो है सबसी लंबा राजमार नेच 7 नहीं है तो इसमें थोड़ा डाउट है तो इसे छोड़ी दीजिए अब किसी को पता है तो कमेंट करके बता दीजीगा कि कौन सा है बट में भी चेंज हो चुका है, सबसे लंबा राजमाग NH7 नहीं है विश्व के सबसे उज़े सड़क कुन सी है? ले मनाली मार्ग वरतमा समय में सूती बस्तर के उतपादम में विश्व का प्रतम स्थान कीस देश का है, चीन का विश्व के सबसे व्यस्त व्यपारिक नदी कौन सी है? राइन नदी विश्व में लंबे रेशे के कपास कसब से बड़ा उतपादक अमिर्यातक देश कौन सा है? सयूपतराष्टर अमेरिका विश्व कसब से उचा जलप्रपाद, एंजल जलप्रपाद संग, साशित, प्रदीश, दादर और नगर हविली बारती किन राज्यों के बीच में स्थित है? तो दादर नगर हविली कहां के बीच है? गुजरात और महराष्टर के बीच है सूर्य में ध्रादल का तापमान लग भग कितना होता है? 6000 डिग्री सेल्सियस होता है तो यह थे जोगरफी से रिलेदेट 250 कॉश्यन थांक यू सो मच है